नमस्कार मैं मों विशेक त्याइग आई पेल 2022 की शुरुवात हो चुकी है पहला मुकाबला CSK वर्सिज KKR की बीच खेला गया जिस मुकाबले को KKR ने 6 विकेट से जीता लेकिन इस मुकाबले में सबसे जादा चर्चा अगर किसी की हो रही है KKR की टीम की तरब से तो वह लबहा जिस लमहे ने शेल्डर जैक्षं को सभी का चहिता बना दिया उनकी खूब चर्चा हो रही है वह लमहा था अर उत्अप का स्टंप करना द्रसल जिस वक्त वरूप्टि गेंबाजी कर रहे थे वरूप्टि के ओबर में उत्अपपा ने वरूप्टि को आगे बहुत बड़े बड़े दिग्गत खिलारी शेल्डर जैक्शन की स्टंपिंग की तुल ना मेहंदर सिंग दोनी से कर रहे हैं सचिन तैंदुरकर ने शेल्डर जैक्शन की तारीप की है सचिन तैंदुरकर ने कहा है कि शेल्डर जैक्शन कमाल की स्टंपिंग की है और मुझे मेहंदर सिंग दोनी के फुर्ति की याद दिला दी। जी हाँ, बिल्कुर सचिन पैंदर करना रही बात, बिल्कुर ठीक बोली है, और आप लोगों को याद होगा, मेहंदर सिंग दोनी भी अपनी इसी तरीके से फुर्ति वाले स्टम्पिंग के लिए जाने जाते थे, किस त तो यह उनके लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी मानी जा रही है तो आपको लगता है कि यह खिलारी टीम इंडिया तक का सफ़र टैकल का क्योंकि इस अपने घरेलों क्रिकेट खेलते हैं आइकल में ज्यादा मुकाबले नहीं खेलें केवल 5 मुकाबले शर्डन जेक्शन आइकल में खेले हैं पहले आर्सी बी में हुआ करते थे उसके बाद में आप केकर टीम का हिस्सा है कई सालों से लेकिन अब दिस तरीके से उन्होंने अपनी मैचूर्टी दिखाई जिस तरीक लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब दो करें